खुशाहाली सम्रिद्धी शान्ती और सकारात्मकुर्जा का प्रतीक दिपावली का पर्व आज यानी 14 नमंबर को है ये पर्व देशभर में हिंदूों के सबसे प्रमुक और बड़े त्योहारों में से एक है रोशनी का ये त्योहार असत्य पर सत्य की जीत का भी प्रतीक है मानता है कि रामण की लंका का द्यहन कर 14 वर्ष का वनवास काट कर भगवान स्री राम अपने घर लोते थे इसी खुशी में पूरी प्रजा ने नगर में अपने राम का स्वागत करने के लिए घी के दीपक जलाए थे राम के भगतों ने पूरी अयध्या को दीयों की रोशनी से भर दिया था दिपावली का त्योहार हर साल कार्थिक मास में कृष्ण पक्ष की अमावस्यातिति को मनाया जाता है इस दिन मालक्षमी और भगवान गणेश की विधी विधान के साथ पूजा की जाती है अगर आप भी दिपावली पर मालक्षमी का कृपा पाना चाहते हैं तो जाने दिपावली के दिन किस शुब मुहुर्त और किस विधी से पूजा करनी चाहिए आइए बताते हैं कि दिपावली की शुब मुहुर्त क्या है अमावस्या तिथी प्रारंब 14 नवंबर 2020 को दोपहर 2 बचकर 17 मिनट से होगी अमावस्या तिथी की समापती 15 नवंबर 2020 को सुभह 10 बचकर 36 मिनट तक रहेगा लक्षमी पूजा मुहुर्थ 14 नवंबर 2020 को शाम 5 बचकर 28 मिनट से शाम 7 बचकर 24 मिनट तक रहेगा अब आये जानते हैं दिपावली की पूजन सामगरी दिपावली पूजन सामगरी में लक्षमी गनेश की प्रतिमा, लक्षमी जी की अर्पित किये जाने वाले वस्त्र, लाल कपड़ा, सप्तधान्य, गुलाल, लौंग, अगरबत्ती, हल्दी, अर्ध, पात्र, फूलों की माला और खुले फूल, सुपारी, सिंदूर, इत्र, इ लाची, कपूर, केसर, सिताफल, कमलगटे, कुशा, कुंक, साबुंधनिया, खील बताशे, गंगाजल, देशी घी, चंदन, चांदिका सिक्का, अक्षत, दही, दीपक, दूध, लौंग लगा पान, दूब, घास, गेहु, धूबत्ती, मिठाई, पंचमेवा, पंचपल्ल तेल, मौली, चीनी, शहत, नारियल, और हल्दी की गांट, दिपाउली की पूजन शामगरी में सामिल कर ले अब आये जानते हैं कि पूजन की बीधी, धन तेरस के दिन माता लक्षमी और भगवान गनेश की नई मूर्ती खरीद कर दिपाउली की रात उसका पूजन की आ जाता है दिपाउली के दिन इस तरह करें मालक्षमी की पूजा सबसे पहले एक चोगरी पर लाल वस्तर बिछा कर उस पर मालक्षमी और भगवान गनेश की प्रदिमा रखें अब जलपात्र या लोटे से चोगी के उपर पाने छड़कते हुए मंदर का उच्चारण करें इस वीडियो में फिलहाल इतना ही आप अपने सवाल और सुझाओ हमें कमेंट्स करके बताइए बाकि देश और दुनिया की ताजा तरीन खबरों के अप्डेट्स के लिए हमारे चैनल लोगमत हिंदी को सब्सक्राइब कर लिजिए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो कर लिजिए